हलो एब्रीवन इसके डिजैनल में आप सभी का स्वागत है आप जो स्कीम पे बैकनेक ब्लाउज देख रहे हैं उसी का कटिंग और स्टिचिंग बताएंगे और जो ब्लाउज में पहले से डिजाइंग रहता है उसी को अच्छे से से स्टेप बाई स्टेप कटिंग और स्ट अब अधाई इंच पे गले पे निस्तान लगा लेंगे आप अपने अनुसार रख सकते है इस तरह से देख लिजिए और निचे की तरफ से गला रख लेना है फ्रेंच 12 देख लिजिए निसान लग चुका है फ्रेंच 12 इंच पे उपर से धाई इंच प्रेंच नीचे से तीन इंच पे निसान लगा लेना है अब निसान को मिला लेना है फ्रेंच एक चवकोड बोक्स बना लेना है इस तरह से देख लिजिए बन चुका है फ्रेंच अब इस चवकोड बोक्स मे हम भी गला डालेंगे इस तरह से देखली जैसे भी गला डालेंगे अब दुसरी तरफ से भी हम इस तरह से निसान को मिला लेंगे प्रेंस निसान लग चुका है देख लिजिए आप अभी हम इसे कटिंग नहीं करेंगे अधिक ले लिए फ्रेंस पर पहले से डिजाइंग दिया है भीगला का तो हम उसी के हिसाब से शिलाई करेंगे देख लिजिए अच्छी तरह किस पहले सेट कर लेना है और पिल लगा लेना है पिल लग चुका है फ्रेंस अब में जहां से हम चौक लगाएं फ्रेंस मिसाब वहां से में सिलाई लगा लेना है अब में आधे इंच कपड़े को छोड़का फ्रेंस नहां से कटिंग कर लेना है कपड़े को कटिंग हो चुका है फ्रेंस अब में फ्रेंस गले पर कट लगा लेना है पर टेनिक बाद अच्छी तरीके साब का डिजाइंग अब आजाएगा फ्रेंस असानी तरीके से लग चुका है फ्रेंस अब हमें इससे पल्डी कर लेना है पल्डी हो चुका है फ्रेंस अच्छी तरीके सेट करके फ्रेंस इससे उपर एक सिलाई लगा लेना है गले पर हम पूरे गले पर शिलाई लग चुका है देख रिजी आ इस तरह से अब मैं अस्तर को अच्छा तरिके से कपड़े पर शेड़ कर ली ना है फ्रेंस उसके ऊपर एक शिलाई लगा लेना है अस्तर इधार उधार ना जाने पाए अच्छी तरिके से ब्रेंस इसी तरह से हम पूरे चारों बगल सिलाई लगा लेंगे सिलाई लग शुके है फ्रेंज इस ट्रेक को कटिंग कर देना है इस तरह से देख लिजिए कटिंग हो चुका है अब यहां से हमें आधे पर फोल्ड कर लेना है और आधे के जो बीच है वहां से में फ्लेट से लगा लेना है फ्रेंज देख लिजी है इस तरह से द्री दुर्प से लगा लें मि सँ तरह से फ्राइश लगा चुका है । अब एक पट्टी ले लिए फ्रेंज और इसे के उपर अच्छी करके रखहण करके फिलाइ लगाist है, इसे करके इस्टों पर में लगावायना है, हम चका भरो कितरफ ही तरह हो पर में लगावाइना है, इस तरह से लगावावा लेना है एक और, इस तरब से भी सिलाई लग चुका है, friends, देख लिजिया, अब हम कपड़ा ले लिए, friends, डिजाइंग के लिए, तो प्लस दो है, देख लिजिया, इस तरब से फोल्ड करके, इसके उपर एक सिलाई लगा लेना है, friends, इस तरब से हम पूरे डिजाइंग बना लेंगे, पूरे गले के लिए, इस तरब से बन चुका है, friends, इससे कटिंग करके अलग-अलग कर लेंगे, friends, इसके बाद इस्ट्रा कपे को कटिंग कर देंगे, देख लिजिया, इस तरब से कटिंग हो चुका है, friends, देख लिजिया, अब मैं, friends, इससी तरब से गले पे बैठा लेना है, इससी तरब से प्रेंग और पूरे गले पे बैठा लेंगे, देख लिजिया, देख लिजिया, देख लिजिया, बहुते संदर लग रहा है, friends, अब इसके उपर हमें, friends, लैस बैठा लेना है, इस तरह से देख लिजिया, प्रेंग अच्छी तरीके से दिखेगा, और संदर भी लगेगा, लेस के दुसरी तरफ से सिलाई लगा लेना है सिलाई लग चुका है देख लिए इस तरह से डिजैंग बन चुका है बहुत है खुबसूरत लग रहा है और नीचे की तरफ से लेस बैठा लेना है लेस के दुसरी तरफ से सिलाई लगा लेना है सिलाई लग चुका है देख लिए अब देख लिए इस तरह से लटकन को इस तरह से बना लेना है दो फोल्ड करके बीच में डूरी रख लेना है उसके बाद एक और फोल्ड करके सिलाई लगा लेना है देख लिए आप एक और सिलाई लगा लेना है सिलाई लग चुका है फ्रेंज इस तरह कपड़े को कटिंग कर देना है इसे हमें आराम राम से पल्टी लगा लेना है फ्रेंज पल्टी हो चुका है देख लिए एक लटकन तयार हो चुका फ्रेंज इस तरह से हम दूसरा भी लटकन बना लेंगे देख लिजी आप इस तरह से इस तरह कपड़े को कटिंग कर देना है फ्रेंज इसे भी आराम राम से पल्टी कर लेंगे दूसरा लटकन कंपलीट हो चुका है फ्रेंज आप हमें ब्लाउस में जॉइंड कर लेना है देख लिजी आप इस तरह से इसी तरह से भी शिट कर लेना है फ्रेंज आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर करें और नए चैनल को तो सस्क्राइब जरूर करें फ्रेंज थैंक्यू